हलो फ्रेंड्स, निक्स फ्लेवर में आप सब का स्वागत है आज में आपके साथ बहुत ही स्वादिश्ट और ताजगी से भरपूर अंगूर की सिकंजी की रेस्पी शेयर करने जारी हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और आप इस एनरजिटिक जूस को मिन्टो में बना सकते हैं तो आएए शुरू करते हैं अंगूर के शिकंजी बनाने के लिए मैंने 200 ग्राम अंगूर लिया है इसे मैंने पानी से दो कर अच्छी तरह से साफ कर लिया है हम एक मिक्सर जार लेंगे इसमें अंगूर को डालेंगे इसमें एक चम्मच चीनी तीन चार पुदिने की पतियां और अधा कप पानी डालेंगे इसका हम बारीक सा पेस्ट बना लेंगे इस तरह से मैंने पेस्ट बना दिया है हम एक चन्नी में इस पेस्ट को डाल कर चम्मत से चलाती हुए छान लेंगे चन्नी में बचे हुए हिस्से को अलग कर लेंगे अब हम इस जूस में एक चुटकी काला नमत, एक चुटकी भुने हुए जीरे का पाउडर एक चौथाई चम्मत चाट मसाला डाल कर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिए ये देखे फ्रेंट्स बहुत ही आसान तरीके से अंगूर के शिकनजी बनकर तयार है सरु करने के लिए हम ग्लास लेंगे इसमें तीन से चार आइस क्यूब डालेंगे और उसके उपर शिकनजी डालेंगे इसे मिन्ट लिफ्स और अंगूर से गालिश करेंगे जैस्टे पूरी तरह से ऑप्सिनल है आप चाहें को इसे बिना गालिश के भी सरु कर सकते हैं तो फ्रेंट्स गर्मियों में इनर्जी से भरपूर ठंड़ी ठंड़ी अंगूर की शिकनजी को जरूर ट्राय करें बहुत ही स्वाधिश्ट और हेल्दी होता है और अगर आपको यह रेस्पी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें करेंग।